हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। केमिस्ट्री की ऑनलाइन क्लास में आप सब बच्चों का हार्दिक स्वागत है। मैं उम्मीद करता हूँ आप घर पे सेफ होंगे और सुरक्षित होंगे भाई। तो भाई हम जो बात कर रहे थे वो बात करें चैप्टर फर्स्ट, उस चैप्टर का नाम था some basic concept of chemistry. आप सब सोच रहे होंगे सर ये चैप्टर तो आपने काफ़ी बड़ा कर दिया, लेकिन मैं आपसे फिर कह रहा हूँ ये जो चैप्टर है वो अपना बेसिक चैप्टर है भाई, और इस चैप्टर को हमको इतने तरीके से मजबूत करना है ताकि आगे जाकर हमको कोई भी प्रॉब्लम ना आए केमिस्ट्री के बेसिक कॉन्सेप्ट में। क्योंकि मैं आप ये पक्का मानो कि थर्मोडायनेमिक्स, इक्विलिब्रियम और स्टेट ऑफ मैटर में ये जो चैप्टर है अपने आप में रोल प्ले करेगा और वहाँ पर जाकर विद्यार्थियों को काफ़ी प्रॉब्लम आती है। मैं ये नहीं चाहता कि आपको किसी भी चैप्टर में कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम आए, इसलिए इस चैप्टर को डिटेल वाइज आपके साथ डिस्कस किया जा रहा है। अगर एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग मैं चलता, अगर आपकी बुक के अकॉर्डिंग चलता तो मैं कब का इस चैप्टर को फ्री कर चुका होता, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि अगर आप केमिस्ट्री पढ़ ही रहे हो तो तरीके से पढ़ो, जो भी कॉन्सेप्ट, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस टॉपिक से रिलेटेड है वो मैं आपके साथ शेयर करूँ, उसे आप समझो और उसका यूज करके केमिस्ट्री में आप आगे बढ़ो। ये मेरा एक सोच भी है और मैं मैं हमेशा यही चाहता हूँ कि चाहे टाइम कितना लग जाए, लेकिन जितना मैटर हम आपको दे सकते हैं उतना मैटर मैं आप, मैं मेरी तरफ से आपको प्रोवाइड करूँ। अब ये अलग बात है कि आप पढ़ो चाहे ना पढ़ो, लेकिन मैं तो ये चाहूँगा कि अपनी तरफ से जितना मैं बेस्ट कर सकता हूँ उतना मैं बेस्ट करूँ। बात क्लियर है? इसलिए मैंने कहा था कि जो भी अपना प्रोसेस है वो टू वे होना चाहिए। जितना मैं अपनी तरफ से मेहनत कर रहा हूँ उतना ही आप अपनी तरफ से मेहनत करें, ताकि ये रिजल्ट जो है वो आपका अपने आप में बेस्ट हो जाएगा। आप कभी भी केमिस्ट्री पढ़ोगे, देखोगे तो आपको समझने लग जाएगा ये चीज़ें तो हमने पढ़ ली भाई, ये तो हमने वहाँ पर पढ़ा था, ये तो हमने वहाँ पर पढ़ा था, तो बिल्कुल आपको सिंपल लगने लग जाएगा अगर आप थोड़ा सोच कर पढ़ते हो तो। बिना बात किए अपने लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं। भाई देखो, हम जो बात कर रहे थे वो बात कर रहे थे स्टाइकियोमेट्री के बारे में, <clears throat> यानी रस समीकरण मिति के बारे में। मैंने कहा था स्टाइकियोमेट्री क्या होती है, किसी भी अभिक्रिया को जब आप पूर्ण रूप से संतुलित कर देते हो तो कहलाती है अभिक्रिया की रस समीकरण मिति, और उसमें जिन आप स्थिरांकों का उपयोग करते हो वो कहलाते हैं उस अभिक्रिया के रस समीकरण मिति स्थिरांक। ये बात मैंने की थी। इसके अलावा बताया था, फिर मैंने आपको बताया था मोल के एप्लीकेशन के बारे में। हमने काफी रिलेशन पढ़े थे। पहला रिलेशन क्या पढ़ा था हमने, मोल मोल रिलेशन, यानी आपको एक के मोल दिए जाएंगे और दूसरे के मोल पूछे जाएंगे। दूसरा पढ़ाया था आपको मोल पार्टिकल रिलेशन, यानी एक के मोल दिए जाएंगे और दूसरे के अवयवीकरण या दूसरे के पार्टिकल्स पूछे जाएंगे। तो मैंने कहा था आपको अभिक्रिया में केवल मोल देगा, आपको मोल से क्या बनाना है, अवयवीकरण। किसके बनाने, जिसके पूछे जा रहे हैं उसके। बात क्लियर है। तीसरा रिलेशन क्या बताया था मैंने, मोल वॉल्यूम रिलेशन, यानी एक के मोल दिए जाएंगे दूसरे का वॉल्यूम पूछा जाएगा। अब आपको एग्जाम में वॉल्यूम नहीं देगा, आपको एग्जाम में मोल देगा। मोल से क्या बना लोगे आप, वॉल्यूम। वॉल्यूम बनाना आप जानते हो, फिर लगा लो रिलेशन मोल वॉल्यूम। फिर पढ़ा था हमने पिछले वाले लेक्चर में मास मास रिलेशन। क्या पढ़ा था, मास मास रिलेशन, यानी एक का मास दिया जाएगा और दूसरे का मास पूछा जाएगा। लेकिन मैंने आपसे कहा है आपको मास नहीं देगा, आपको मोल देगा, और मोल से क्या बनाना है आपको, मास, वो निकालना आप जानते हो, और मैंने बताया था पिछले वाले लेक्चर में। <clears throat> फिर बताया था आपको मास वॉल्यूम रिलेशन, क्या बताया था? मास वॉल्यूम रिलेशन, यानी एक का मास दिया जाएगा और दूसरे का वॉल्यूम पूछा जाएगा। तो जिसका मास दिया जा रहा है उसका मास बना लो, जिसका वॉल्यूम पूछा जा रहा है उसका वॉल्यूम बना लो, और फिर लगा दो यूनिटरी मेथड, फिर लगा दो ना एकात्मक विधि, अपने आप ही आंसर आ जाएगा। एक लास्ट रिलेशन रह गया था, कौन सा रह गया था? सिक्स वाला। उसके बाद ये मोल कॉन्सेप्ट का जो एप्लीकेशन है वो हमारे पास फिनिश हो जाएगा भाई। क्लियर है? अब ये मत सोचना सर मोल कॉन्सेप्ट फ्री हो गया, ना ना, अभी मोल कॉन्सेप्ट फ्री नहीं हुआ, अभी तो मोल कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन फ्री हुआ है। अभी एक टॉपिक और आएगा, वो टॉपिक अपने आप में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। उस टॉपिक का नाम ये है भाई, लिमिटिंग रिएजेंट। लिमिटिंग रिएजेंट इसको बोलते हैं हिंदी में सीमांत अभिकर्मक। ये आपके एनसीईआरटी का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सीमांत अभिकर्मक। ये भी अपना रोल प्ले करेगा मोल कॉन्सेप्ट में, यानी हम अब जो सीखेंगे वो सीखेंगे लिमिटिंग रिएजेंट को। बात क्लियर है? तो ये भी मोल कॉन्सेप्ट का पार्ट है, टॉपिक थोड़ा अलग है लेकिन मोल कॉन्सेप्ट से काफी रिलेट होगा। जिस विद्यार्थी को मोल कॉन्सेप्ट नहीं आता, मोल कॉन्सेप्ट के एप्लीकेशन नहीं आते, वो इस टॉपिक में एंट्री कर ही नहीं सकता भाई। सोचना ही मत कि सीमांत अभिकर्मक उस विद्यार्थी को समझ में आ जाएगा। अगर किसी विद्यार्थी को मोल कॉन्सेप्ट याद नहीं है तो लिमिटिंग रिएजेंट की कहानी उसके बिल्कुल ही पल्ले पड़ने वाली नहीं है। तो इसके लिए बेस्ट होगा कि जो पीछे वाले लेक्चर है मोल कॉन्सेप्ट के, उसे आप एक बार देखो, दो बार देखो, तीन बार देखो और मोल कॉन्सेप्ट की कहानी समझने की कोशिश करो। और फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो मैंने आपसे कहा है कि आप मुझसे कॉल कर सकते हो, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो कि सर मुझे ये समझ में नहीं आया, तो मैं आपका तुरंत डाउट क्लियर कर दूंगा भाई। चलो स्टार्ट करते हैं। लास्ट रिलेशन कौन सा रह गया हमारे पास? लास्ट रिलेशन रह गया हमारे पास वॉल्यूम वॉल्यूम रिलेशन। कौन सा रह गया? Volume volume relation. अब तो आपको ये कहानी इजी लगनी होगी कि सर वॉल्यूम वॉल्यूम रिलेशन में हम करने क्या वाले हैं, यानी क्या, जैसे मैं एग्जांपल ले लेता हूं सिंपल कि हमारे पास कोई रिएक्शन है two N two O five gas state में, उससे बन रहा है four N O two plus O two, ये भी गैस है और ये भी गैस है, ये भी क्या बैलेंस है भाई, देख लो आप। नाइट्रोजन कितने हैं? दो दूनी के चार, तो देखो यहाँ भी नाइट्रोजन चार, यहाँ ऑक्सीजन कितनी है? पांच दूनी दस, यहाँ कितने चार दूनी के, ये दो है भाई, चार दूनी का आठ तो ही हो गई, दो ही होगी, दस हो गई ना। अभी क्या संतुलित है? और मैंने पहले कहा था अगर आप मोल कॉन्सेप्ट के रिलेशन सोल्व कर रहे हो तो पहला काम क्या होगा आपका? पहला काम होगा आपको अभिक्रिया को संतुलित करना। तो मैंने कहा है मैं अभी क्या संतुलित करके दूंगा आपको। अब क्या करना है, क्या करना है आपको, मान लो क्वेश्चन दिया गया अगर एन टू ओ फाइव के, अगर एन टू ओ फाइव के पांच मोल दे दिए जाए, वो एन टू ओ फाइव के तीन लीटर से, क्या पूछेगा, क्योंकि आपको एक का वॉल्यूम देके दूसरा का वॉल्यूम पूछेगा ना भाई। एन टू फाइव के तीन लीटर से ओ टू का कितना लीटर बनेगा, क्या पूछ लिया आपसे? अगर एन टू फाइव के तीन लीटर दे दिए जाएं तो बताओ एन ओ, तो बताओ ओ टू का कितना लीटर बनेगा। यानी आपको एक का वॉल्यूम देके दूसरे का वॉल्यूम पूछ रहा है, तो बताओ कौन सा रिलेशन लगाओगे आप? Volume volume relation. मैंने बताया था जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन आए तो जिसके बारे में दिया गया है उसको लिखोगे बाईं तरफ, जिसके बारे में पूछा गया है उसको लिखोगे दाईं तरफ। किसके बारे में दिया गया है भाई? एन टू फाइव। तो एन टू फाइव क्या लिखा हुआ है यहाँ पे? Two N two O five.
किसके बारे में पूछा गया भाई? O2 के बारे में। तो O2 क्या है? सिंपल O2 है, लिख दूं वन ओ टू, क्योंकि एक ही है, कुछ नहीं है तो आगे क्या मान लोगे आप? एक ही तो मानोगे। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर तैयार है कि टू वन टू फाइव से कितना बन रहा है? एक और टू। अब ये क्या है भाई? ये एक और दो क्या दिखा रहे हैं? ये है मोल, ये भी क्या है अपने पास? मोल। यानी हमको क्या पता है? हमको पता है एन बराबर कितने मोल है? दो मोल। हमको क्या पता है एन बराबर कितना मोल है? वन मोल। अब हमको क्या बनाना है इसको? लीटर। क्या बनाना है हमको? लीटर। तो मोल से लीटर कैसे बनता है? हम जानते हैं एन बराबर क्या होता है? वॉल्यूम लीटर में डिवाइड बाई बाईस पॉइंट चार। तो अगर वॉल्यूम निकालना है लीटर में तो कितना हो जाएगा? N into twenty two point four litre, ये तो होगा। तो देखो एन की वैल्यू कितनी है अपने पास? दो। तो अगर मुझे इसका वॉल्यूम निकालना है लीटर में तो कितना आ जाएगा अपने पास? टू इंटू किससे मल्टीप्लाई कर दोगे भाई? एन बराबर क्या है यहाँ पे? मोल ही तो है। मोल कितने दिए गए हमको? दो। दो को मल्टीप्लाई कर दो ट्वेंटी टू पॉइंट फोर से, हो गया इसका वॉल्यूम। इसका वॉल्यूम कितना होगा? तो इसका वॉल्यूम निकालेंगे we litre में कितना हो जाएगा अपने पास? वन इंटू वन क्या है? मोल। मल्टीप्लाई किससे कर दोगे? ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर से कर दोगे मल्टीप्लाई। अब पता लग गया किसके इतने वॉल्यूम से इसका इतना वॉल्यूम बनता है। तो इसके एक लीटर से कितना बनेगा भाई? One into twenty two point four divide by कितना हो जाएगा? टू इंटू ट्वेंटी पॉइंट हो जाएगा। कितने लीटर दिए गए थे इसके? तीन लीटर। तो इसके तीन लीटर से कितना बनेगा? जब एक से इतना बन रहा है तो तीन से कितना बनेगा? जानते हो आप इस चीज के बारे में? One into twenty two point four divide by two into twenty two point four multiply three. Cut रहा है तो पूरा पूरा देख लो आप, ये तो कैंसिल हो गया और ये कितना आ जाएगा? Three by two, that is equal to कितना आ जाएगा? निकाल लेना आप, थ्री बाई टू निकाल लेना, हो जाएगा दो एकम दो, और ये कितना हो जाएगा? हो गया ना वन पॉइंट फाइव लीटर। कितना हो गया मेरे पास? वन पॉइंट फाइव लीटर। यानी इसके तीन मोल से ओ टू का कितना बनेगा भाई? वन पॉइंट फाइव लीटर बनेगा। कितना बनेगा हमारे पास? वन पॉइंट फाइव लीटर। कितना बनेगा? वन पॉइंट फाइव लीटर। बात क्लियर है? क्लियर है बात? यानी एक का वॉल्यूम दिया गया और दूसरे का वॉल्यूम निकाल लिया। मान लो क्वेश्चन को ऐसे कर देता, कैसे कर देता? ऐसे कर देता कि अगर आपको NO2 के, अगर आपको NO2 के तीन मोल दिए जाएं, अगर NO2 के तीन मोल दिए जाएं तो O2 के कितने मोल अभिक्रिया करेंगे? वो एन मोल नहीं, सॉरी, कह रहा है यदि NO2 का जो वॉल्यूम आपको तीन लीटर दे दिया जाए, अब की बार किसका वॉल्यूम दे दिया उसने? NO2 का। कितना दे दिया? तीन लीटर। तो पूछ रहा है कि बताओ O2 के कितने वॉल्यूम इससे रिएक्ट करेंगे? इससे बनेगा थोड़ी, NO2 और O2 तो आपस में भी क्या कर रहे हैं ना भाई। भाई इसको जब तोड़ा आपने तो क्या बनाया? NO2 plus O2। कह रहा है कि अगर NO2 का तीन लीटर दे दिया जाए तो O2 का कितना लीटर इसके साथ संयोग करेगा? तो मैंने कहा है जिसके लिए दिया गया है उसको लिखोगे बाईं तरफ, जिसके लिए पूछा जा रहा है उसको लिखोगे दाईं तरफ। तो कर देंगे स्टार्टअप। अब की बार क्या करेंगे हम, इस बार चेंज कर देंगे थोड़ा सा। हमको किसके बारे में दिया गया? NO2 के बारे में। NO2 क्या लिख रखा है अभिक्रिया में? फोर एन ओ टू। किसके बारे में पूछा गया? O2 के बारे में। O2 क्या लिखा हुआ है? वन ओ टू। क्या दिया गया हमको? एन बराबर चार मोल, और यहाँ क्या दिया गया? एन बराबर वन मोल। बात क्लियर है यहां तक की? तो ये तो पता है नहीं, तो रिएक्शन से पता लग रहा है हमको। हमको दिया गया वॉल्यूम, पूछा भी गया गया वॉल्यूम, तो मोल से पहले क्या बना लोगे? वॉल्यूम। तो वो मोल से वॉल्यूम किसे बनेगा? मोल को मल्टीप्लाई कर दो 22.4 लीटर से, यहाँ भी वॉल्यूम कैसे बनेगा? मोल को मल्टीप्लाई कर दो 22.4 लीटर से, तो इसके इतने से इसका इतना बनता है, तो इसके एक से कितना बनेगा भाई? One into twenty two point four divide by four into twenty two point four. तो कितने मोल वॉल्यूम दिए गए इसके? तीन, तो तीन से कितना बनेगा? One into twenty two point four divide by four into twenty two point four multiply कितना आ जाएगा? थ्री। इससे ये कैंसिल हो जाएगा, अपने पास आ जाएगा थ्री बाई फोर। कितना आ जाएगा अपने पास? Three by four litre. Solution आप कर ही लोगे, इतने तो इंटेलिजेंट हो आप। आंसर कितना आ जाएगा अपने पास? Three by four litre. बात क्लियर है कि इसका अगर इतने मोल वॉल्यूम दिए जाते तो O2 के कितने मोल रिएक्ट करते भाई? कितने मोल रिएक्ट करते? कितने रिएक्ट करते? Three by four litre. बात क्लियर है? बात क्लियर है? अब मैं आपको एक क्वेश्चन दे देता हूं, वो आपको सोल्व करके मुझे व्हाट्सएप शेयर करना है। यदि, यदि इसे लिख देते हैं, यदि NO2 के, यदि NO2 का वॉल्यूम तीन लीटर दे दिया जाए तो N2O5 का वॉल्यूम कितना बनेगा लीटर में? यदि ये आपके लिए होमवर्क है, ये मुझे आप शेयर करोगे वॉल्यूम वॉल्यूम रिलेशन का, कि यदि NO2 का तीन लीटर दे दिया जाए इस अभिक्रिया के लिए, इस अभिक्रिया के लिए यदि NO2 का तीन लीटर दे दिया जाए तो N2O5 के कितने मोल बनेंगे? ऐसे अपोजिट कर लिया ना भाई, उत्पाद देके आपसे क्रिया का पूछ लिया, कर लेना आप, कर दोगे, ये मुझे आप शेयर करोगे कि अगर NO2 का तीन वॉल्यूम है तो उसके द्वारा N2O5 का कितना वॉल्यूम बनेगा। बात क्लियर है? तो ये लास्ट टॉपिक था हमारे पास वॉल्यूम वॉल्यूम रिलेशन का। <clears throat> और इस रिलेशन में क्या करना था हमको, इस रिलेशन में क्या था हमारे पास, इसमें एक के वॉल्यूम दिए जाते हैं और दूसरे का वॉल्यूम पूछे जाते हैं। और एग्जाम में हमको क्या दिया जाएगा, एग्जाम में हमको मोल दिए जाएंगे, और मोल से क्या बना लोगे आप, जो भी आपको दिया गया है, जो भी आपसे पूछा गया है उसमें आपको कन्वर्ट कर देना। अगर पार्टिकल पूछे जा रहे हैं तो पार्टिकल बना देना, अगर वेट पूछा जा रहा है तो वेट बना देना, अगर वॉल्यूम पूछा जा रहा है तो वॉल्यूम बना देना, अगर मोल से ही काम चल रहा है आपका तो बनाने की आवश्यकता ही नहीं है आपको, जैसा है वैसा ही ले लेना, काम हो गया अपना। बात क्लियर है? ये था अपने पास मोल के एप्लीकेशन, यानी हमने टोटल मोल के छह एप्लीकेशन पढ़ लिए। पहला एप्लीकेशन कौन सा था? मोल मोल रिलेशन। दूसरा कौन सा था? मोल पार्टिकल रिलेशन। तीसरा कौन सा था? मोल वॉल्यूम रिलेशन। चौथा कौन सा था? मास मास रिलेशन। पांचवा कौन सा था? मास वॉल्यूम रिलेशन। और लास्ट कौन सा था अपने पास सिक्स वाला? Volume volume relation. यहां तक की कहानी शायद आपको समझ में आ गई होगी। <clears throat> ये मोल कॉन्सेप्ट का पिलर तैयार हो चुका है भाई। यहां तक आपका मोल कॉन्सेप्ट एक परफेक्ट लेवल पे आ चुका कि हम मोल कॉन्सेप्ट के जो प्रॉब्लम्स है, इसके जो न्यूमेरिकल वैल्यू है, उनको सोल्व आउट कर सकते हैं। लेकिन मैंने कहा है अभी अभी एक कहानी और रह गई अभी बाकी, लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में। एक बार ये कहानी सीख ली तो समझ लो कि मोल कॉन्सेप्ट के हम राजा हो गए, एक बार इसको सीखने के बाद में। बात क्लियर है? उसको पढ़ेंगे हम। तो ये कहानी थी अपने पास वॉल्यूम वॉल्यूम रिलेशन की। अब मैं बात करता हूँ नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। वो टॉपिक भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है भाई।
ये कहानी समझ आ गई। और ये क्वेश्चन तो आप सोल्व करके दोगे मुझे व्हाट्सएप पे। स्टार्ट करते हैं हम बात अगले वाले टॉपिक की, और वो टॉपिक अपने पास है Empirical formula. इसको हिंदी में बोलते हैं मूलानुपाती सूत्र, Empirical formula. दो फॉर्मूले पते हैं, आप जानते हैं दो फॉर्मूले के बारे में। एक फॉर्मूला होता है अपने पास Empirical formula, और दूसरा फॉर्मूला कौन सा होता है अपने पास? एंड। दूसरा फॉर्मूला कौन सा होता है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। दो फॉर्मूले होते हैं, एक तो फॉर्मूला होता है Empirical formula और एक फॉर्मूला होता है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। इसको हिंदी में बोलते हैं अणुसूत्र। पता नहीं इस चीज के बारे में तो आपको, ये तो पढ़ाया है मैंने आपको मॉलिक्यूलर फॉर्मूले के बारे में। तो अब आप कहोगे सर ये कहानी कौन सी आ गई अब अब सर ये Empirical formula क्या है? कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, सब समझा दिया जाएगा। जब अब तक ही पूरा समझ में आ गया तो ये तो बिल्कुल बच्चे वाले कॉन्सेप्ट है, समझ में आ जाएंगे जी, आसानी समझ में आ जाएंगे आपको। इसको शॉर्ट में लिखेंगे अपन ई एफ। क्या लिखेंगे इसको? ई का मतलब क्या होता है? एम्पेरिकल, एफ का मतलब होता है फॉर्मूला। इसको लिखेंगे एम एफ, एम का मतलब मोलिकुलर, एफ का मतलब होगा फॉर्मूला, यानी molecular formula and compare to empirical formula. अब मेरे को आपको ये बताना है कि सर ये Empirical formula, इसके बारे में तो आप जानते हो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है। जैसे सी ओ, सी ओ टू, ये क्या है सी ओ टू का? ये सी ओ टू का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। ये सी ओ टू का क्या है? अणुसूत्र। अब मैं पूछूं बताओ इसका Empirical formula क्या होगा, तो आप क्या बताओगे? जैसे मान लो आपको दिया गया सी सिक्स एच सिक्स, जानते हो ना इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं बेंजीन। पढ़ा है ना टेंथ में, तो इसे बोलते हैं बेंजीन। अगर इसका बेंजीन क्या है, ये, ये है इसका एम एफ, ये इसका क्या है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। तो हमको देखना है कि इसका Empirical formula क्या होगा। जैसे दे दिया आपको C S three C O O H, इसको बोलते हैं एसिटिक एसिड। तो ये क्या है इसका, ये क्या लिखा है आपने? ये लिखा है आपने इसका एम एफ। पूछ लिया बताओ इसका ई एफ क्या होगा। तो अब हमको देखना है कि एम एफ और ई एफ में अंतर है क्या, और किसी भी एम एफ से हम ई एफ कैसे बनाएंगे, देखना है हमको। अब देखो ध्यान से, तो पहले मैं आपको परिभाषा बताता हूं कि Empirical formula है क्या। तो पहले हम किसको डिस्कस करेंगे? पहले हम डिस्कस करने वाले हैं भाई एम्पेरिकल फॉर्मूले को, क्योंकि उसके बारे में तो हम जानते हैं मॉलिक्यूलर फॉर्मूले के बारे में। पहले किसकी कहानी समझनी है हमको? Empirical फॉर्मूले की। यानी हम बात करेंगे मूलानुपाती सूत्र के बारे में कि मूलानुपाती सूत्र होता क्या है। सुनो बात ध्यान से भाई, कोई भी मॉलिक्यूल, मेरी वर्डों को ध्यान से समझना, पूरी बात आपको समझ में आ जाएगी। कोई भी मॉलिक्यूल यानी कोई भी अणु जिसका अणुसूत्र, कोई भी अणु उसका कोई ना कोई सा अणुसूत्र होगा, और उस अणुसूत्र में क्या होंगे भाई? परमाणु होंगे। क्या होंगे? परमाणु। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो अगर आप CO2 की बात कर रहे हो तो CO2 में अणु है, ये क्या है इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। किसी भी अणुसूत्र में जो परमाणु है, परमाणु कौन कौन से इसमें? एक तो कार्बन है ना, अपने पास दो ऑक्सीजन है। जैसे मान लो आपने अमोनिया ले ली, अमोनिया क्या है? अणु, और ये NH3 क्या है उसका अणुसूत्र, यानी क्या है ये इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। इस अणुसूत्र में कौन कौन से परमाणु है? एक तो नाइट्रोजन है और एक अपने पास हाइड्रोजन है। अब सुनो परिभाषा क्या है। किसी भी अणु में किसी भी अणु में उपस्थित, किसी भी अणु में उपस्थित परमाणु का, किसी भी अणु में उपस्थित परमाणुओं का सरलतम अनुपात, सुनना परिभाषा ध्यान से, किसी भी अणु में उपस्थित परमाणुओं का सरलतम अनुपात, सबसे सिंपल रेशियो कहलाता है उस अणु का Empirical formula. परिभाषा लिख देता हूं मैं, उससे आपको पूरी क्लियरिटी हो जाएगी। परिभाषा क्या कहती है? किसी भी, किसी भी अणु में उपस्थित परमाणुओं का सरलतम अनुपात, इसको इंग्लिश में बोलते हैं सिंपलेस्ट रेशियो, सिंपलेस्ट रेशियो। किसी भी अणु में उपस्थित परमाणुओं का सरलतम अनुपात उस अणु का, कोमा कोमा लगा देते हैं हम, उस अणु का ई एफ कहलाता है। ई एफ समझ गए ना, Empirical formula कहलाता है। बात क्लियर है परिभाषा के बारे में? किसी भी अणु में उपस्थित परमाणुओं का जो सरलतम अनुपात है वो कहलाएगा उसका ई एफ। बिल्कुल सिंपल परिभाषा है कि अगर आपके पास कोई अणु दिया हुआ है तो उस अणु का अणुसूत्र है वो, भाई आप जो भी लिखते हो वो क्या होते हैं सबके सब अणुसूत्र। और यदि आप उसमें परमाणु का सरलतम अनुपात ले लो, सबसे सिंपल अनुपात ले लो, तो वो क्या कहलाएगा, उस अणु का क्या कहलाएगा भाई, क्या कहलाएगा उस अणु का Empirical formula. क्या कहलाएगा? Empirical formula. बात समझ में आई? कुछ भी समझ में नहीं आई होगी। क्यों नहीं समझ आई? क्योंकि हमको सब परिभाषा पता है। अभी आपने एग्जाम्पल लिया ही नहीं, अभी एग्जाम्पल के द्वारा आपको पूरी बात क्लियर हो जाएगी कि मैं क्या कहना चाहता हूं। लेकिन परिभाषा सुनो आप, किसी भी अणु में उपस्थित परमाणुओं का जो सबसे सरलतम अनुपात है, यानी उससे ज्यादा आप उस अणु को आगे काट नहीं सकते, यानी उससे ज्यादा उस अणु को डिवाइड नहीं कर सकते, वही अनुपात क्या कहलाता है उस अणु का मूलानुपाती सूत्र, या उसे बोलते हैं अपन Empirical formula. कैसे? एग्जाम्पल सुनो ध्यान से, परिभाषा समझ में आ गई ना आपको। अब एग्जाम्पल के द्वारा इस पूरी कहानी को क्लियर कर देंगे हम। एग्जाम्पल ले लो, मान लिया अपन ने एग्जाम्पल ले लिया सी सिक्स एच सिक्स। क्या ले लिया example? C six H six. और ये सी सिक्स एच सिक्स क्या है? ये अपने पास है एम एफ, यह अणुसूत्र है इसका। किसका अणुसूत्र है? यह अणुसूत्र अपने पास है बेंजीन का, क्योंकि हम जानते हैं सी सिक्स एच सिक्स को क्या बोलते हैं हम? बेंजीन। यानी हमने जो लिखा है सी सिक्स एच सिक्स वो बेंजीन का अणुसूत्र है। हमको बनाना है इसका ई एफ। क्या बनाना है हमको इसका? ई एफ। किसका मूलानुपाती सूत्र क्या होगा या इसका Empirical formula क्या होगा? तो क्या थी परिभाषा? किसी भी अणु में उपस्थित, अणु अपने पास यही है भाई, परमाणु से मिलकर जो बनता अणु है, किसी भी अणु में उपस्थित परमाणुओं का, कितने परमाणु इसमें? एक परमाणु तो कार्बन अपने पास, एक परमाणु अपने पास हाइड्रोजन। कितने परमाणु? एक तो कार्बन अपने पास, एक अपने पास है हाइड्रोजन, दो ही है, इसके अलावा तीसरा तो नहीं है ना भाई। किसी भी अणु में उपस्थित, हमारे पास आ गया अणु, देखो मैं एग्जाम्पल से आपको परिभाषा समझा रहा हूं बिल्कुल तरीके से। किसी भी अणु में उपस्थित अणु कौन सा हमारे पास? बेंजीन। और ये क्या है इसका? सी सी एस सिक्स, ये इसका है कौन सा सूत्र? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। ये अपने पास है इसका अणुसूत्र में उपस्थित परमाणु का, कितने परमाणु इसमें? एक तो अपने पास कार्बन है अपने पास, एक क्या अपने पास छह।
परमाणु का सरलतम अनुपात। अब देखो कार्बन कितने अपने पास? छह दिख रहा है छह। हाइड्रोजन कितने अपने पास? छह। अब इनका क्या लेना है हमको? अनुपात। अब सबसे सरलतम अनुपात क्या होगा? छह को छह से काट दो आप, बताओ एक अनुपात एक आएगा नहीं आएगा? आएगा। ये जो आपने एक अनुपात एक निकाला है, ये क्या कहलाएगा इसका? ई एफ। मतलब सरलतम अनुपात क्या हुआ? कार्बन कितना है अपने पास? एक। हाइड्रोजन कितना है अपने पास? एक। एक को लिखने की आवश्यकता नहीं है, तो क्या लिखोगे आप? सी एच। यानी इस सी सिक्स एच सिक्स का जो Empirical formula होता है वो क्या होता है अपने पास? सी एच। क्या होता है अपने पास? भाई इससे ज्यादा तोड़ नहीं सकते ना आप इसको। छह को छह को सबसे ज्यादा क्या तोड़ सकते हो आप? सीधा छह का ही भाग दे दो आप, इधर भी एक आ जाएगा, इतना भी एक आ जाएगा। यानी कार्बन में हमारे पास एक, हाइड्रोजन में हमारे पास एक। और ये जो सी एच बनाया है, ये C H E C six H six का क्या है? Empirical formula. बात समझ में आ गई कि किसी भी अणु में उपस्थित परमाणु का जो सबसे सरलतम अनुपात है वो क्या कहलाता है उस अणु का? Empirical formula. क्या कहलाता है उसका? Empirical formula. फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो मैं ये ना लगे ये ले लेता, इधर तो फिर परिभाषा लिखी हुई है ना, इधर ले लेते हैं example C S three C O O H. जानते हो इसको? ये क्या लिखा है मैंने? ये लिखा है मैंने एम एफ। ये क्या है अपने पास? मोलिकुलर फॉर्मूला। किसका मोलिकुलर फॉर्मूला है? ये मोलिकुलर फॉर्मूला है भाई एसिटिक एसिड का। जानते हो ना इसके बारे में? तो एसिटिक अम्ल है, इसको बोलते हैं एसिटिक अम्ल। अब देखो किसी भी अणु में उपस्थित अणु कौन सा हमारे पास? C S three C O O H. परमाणु का कितने परमाणु इसमें? इसमें तीन तरह के परमाणु है, कार्बन है, हाइड्रोजन है, अपने पास ऑक्सीजन। लिख लो एक साथ, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन लिख ली। परमाणु का सरलतम अनुपात देखो, कार्बन कितने? एक एक दो, अनुपात का निशान लगा दूं यहाँ पे भाई, कार्बन एक एक दो कर लिए, काउंट कर लिए ना दो, कार्बन एक ये रहा, एक ये रहा। हाइड्रोजन कितने हैं? तीन तो ये रहे, एक ये रहा। कितने हाइड्रोजन अपने पास? चार। ऑक्सीजन कितने अपने पास? दो। अब आप सरलतम अनुपात क्या निकालोगे इसका? दो से काटोगे तो दो एकम दो, दो दूनी के चार, दो एकम दो, तो अपने पास क्या बन गया? कार्बन अपने पास हो गया एक, एक को लिखने की आवश्यकता नहीं है। हाइड्रोजन कितना अपने पास? दो, और ऑक्सीजन कितना अपने पास हो गया? एक। यानी ये क्या कहलाएगा इसका? ई एफ। क्या कहलाएगा ये? ये कहलाएगा C H three C O O H का Empirical formula. यानी किसी भी अणु में जितने भी परमाणु हैं, अगर उनका आप सबसे सरलतम अनुपात ले लेते हो, वही कहलाता है उसका मूलानुपाती सूत्र, ये वही कहलाता है उसका Empirical formula. फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो मैं ये ले लेता acetylene C two H two, acetylene को क्या बोलते हैं? सी टू एच टू। अब इसका सरलतम अनुपात क्या होगा? कार्बन भी दो है, हाइड्रोजन दो, तो सरलतम अनुपात क्या होगा इसका? सी एच ही तो होगा। तो ये क्या कहलाएगा इसका? Empirical formula. ये क्या कहलाएगा इसका? Empirical formula. बात समझ गए Empirical formula क्या है? किसी भी अणु में उपस्थित परमाणु का जो सबसे सरलतम अनुपात है वही कहलाता है उसका Empirical formula. वही क्या कहलाता है उसका? Empirical formula. सुनो बात ध्यान से, अभी काफी कुछ बातें बतानी है मेरे को Empirical formula के बारे में। अभी तक मैंने आपको परिभाषा बताई है। क्या परिभाषा है? किसी भी अणु में उपस्थित परमाणु का जो सबसे सरलतम अनुपात है वही कहलाता है उस अणु का Empirical formula. एग्जाम्पल से मैंने आपको समझा दिया। एक कहानी हो, मान लो कि सर फॉर्मूला ये होता तो NaCO3, sodium carbonate. अब बनाओ सर इसका, ये क्या है अपने पास, ये अपने पास है एम एफ। भाई हम जो भी केमिस्ट्री में लिखते हैं वो सब मोलिकुलर फॉर्मूला तो होता है, और हमको मोलिकुलर फॉर्मूला किसमें चेंज करना है, Empirical फॉर्मूले में। और Empirical formula क्या होता है कि इसके अंदर जितने भी एटम है उसका सबसे सरलतम अनुपात ले लो, वो क्या बन जाएगा उसका, क्या बन जाएगा वो उसका, वो बन जाएगा उसका ई एफ। अब देखो ध्यान से, इसमें सोडियम कितना है अपने पास, एक, कार्बन कितना है अपने पास, एक, ऑक्सीजन कितना है अपने पास, तीन। तो ये वन रेशो वन रेशो जो तीन है, क्या इसको आगे आप डिवाइड कर सकते हो क्या? इसे आप आगे डिवाइड नहीं कर सकते। तो सरलतम अनुपात सबसे क्या होगा इसका, यही होगा। मतलब इसका Empirical formula क्या होने वाला है अपने पास, N A C O three। बात क्लियर है? ये कहलाएगा इसका Empirical formula. यानी जो आपने लिखा है ना सोडियम, कार्बन और ऑक्सीजन, भाई आप सोचो ना सोडियम आपके पास एक है, कार्बन हमारे पास एक है और ऑक्सीजन हमारे पास कितना है, तीन। तो इसको आप आगे तोड़ सकते हो क्या? नहीं तोड़ सकते। तो जो इसका मोलिकुलर फॉर्मूला है वो इसका क्या होगा अपने पास, Empirical formula. वही क्या होगा अपने पास इसका Empirical formula. बात क्लियर है? यानी जिनको आप आगे नहीं तोड़ सकते उनको वहीं छोड़ देना, वही क्या हो जाएगा अपने पास इसका Empirical formula. आज के लिए इतना ही। अब बात करेंगे हम अगले वाले लेक्चर में एम्पेरिकल फॉर्मूले के बारे में। अभी तक आपको Empirical फॉर्मूले के बारे में काफ़ी कुछ बताना है, वो बात करेंगे अगले वाले लेक्चर में। जब तक के लिए धन्यवाद।